जय श्री कृष्णा दोस्तों, गौ माता की दुखद कहानी के बारे में आज हम जानेंगे। यह कहावत प्रचलित थी कि पहले भारत में घी दूध की नदियां बहती थी, यानी भारत देश में इतना गोधन था कि प्रत्येक व्यक्ति को पीने को पर्याप्त मात्रा में शुद्ध दूध एवं खाने को शुद्ध घी मिल जाता था। हर एक घर में एक या अधिक गाय बंधी होती थी। ना जाने जैसी बीमारियां थी, ना व्यक्ति साधारणतः बीमार होता था। गोधन की बहुतायत के कारण जैविक खेती होती थी। इन तमाम कारणों से पर्यावरण भी शुद्ध था, परंतु धीरे धीरे व्यक्ति स्वार्थी एवं लालची होता गया। गाय को घर से बाहर निकाला जाने लगा एवं उसकी हत्या होने लगी। तेजी से गौ पशुओं की संख्या घटने लगी। स्थिति विषम होती गई। दूध एवं घी की पूर्ति के लिए इसमें मिलावट की जाने लगी। जैविक कृषि की जगह रासायनिक खाद का प्रयोग किया जाने लगा, जिसका परिणाम हम देख ही रहे हैं। कैंसर जैसी भयानक बीमारियां बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं एवं हजारों व्यक्ति प्रतिदिन कैंसर जैसी बीमारियों से असमय ही मौत का शिकार हो रहे हैं। प्रत्येक दस व्यक्तियों में से सात आठ प्रतिशत किसी न किसी बीमारी से पीड़ित अवश्य हैं। भारत में गाय को माता का दर्जा दिया गया है। उसमें सैकड़ों देवी देवता निवास करते हैं और उसे पूजा जाता है, परंतु वही व्यक्ति कितना निर्दयी हो गया है कि उसी गौ माता को घर से निकालकर उसे मरने को मजबूर किया जा रहा है। जब तक गाय दूध देती है उसे स्वार्थवश पूरा एवं अच्छा आहार दिया जाता है, उसकी सेवा की जाती है। जैसे ही वह गाय दूध देना बंद कर देती है तो उसे आवारा छोड़कर भटकने के लिए मजबूर किया जाता है। उसकी खोज खबर तक नहीं ली जाती। बेचारी मूक गायें आंसू बहाती दर दर भटकती रहती हैं एवं लोगों के पत्थर एवं लाठियां भी खाती हैं। आज तो स्थिति यह हो रही है कि गर्भवती गाय को भी छोड़ दिया जाता है तथा वह भी भटकती रहती है। जब वह गाय मालिक के घर से कहीं दूर ब्याह जाती है तथा उसके मालिक को उसके ब्याहने का पता लगता है तो वह भागा भागा जाता है एवं अपना अधिकार जताते हुए उस गाय को, बछड़े को घर ले आता है। आज यह स्थिति प्रत्येक शहर ही नहीं, अब तो गांवों में भी देखी जा सकती है। हर गांव गली में गायें तड़पती हुए मरती देखी जा सकती है। एक आवारा बेचारी भूखी गायें अपनी भूख शांत करने के लिए शहर गांव के कूड़े पर आकर वहां बिखरा हुआ कचरा, यहां तक कि पड़ी हुई प्लास्टिक की पन्नी भी खा जाती है, जो उसकी आंतों को चीरकर तड़पते हुए उसे मरने को मजबूर कर देता है। एक गाय व्यक्ति को दूध, दही, घी तो देती ही है, इसके अलावा उसका गोबर एवं मूत्र संपूर्ण मानव जाति के लिए बड़ा उपयोगी है, जो शुद्ध, शाद एवं विभिन्न प्रकार की दवाइयों के बनाने में भी काम आता है। गायें जीते जी तो यह सब देती है, परंतु मरने के बाद उसकी खाल एवं हड्डियां भिन्न भिन्न कार्यों में काम आती हैं। इस प्रकार गौमाता जिंदा रहते हुए तो मनुष्य का पालन करती ही है, मरने के बाद भी वह बहुत कुछ मनुष्य को देती है।
परंतु स्वार्थी मनुष्य इसी गौमाता को अपने घर से निकालकर उसे आवारा भटकने एवं तड़पते हुए मरने के लिए मजबूर कर रहा है। पिछले सात आठ माह से मेरे निवास के पास की गलियों से मुझे कई बार सूचनाएं मिली हैं कि अमुक गली में एक गाय को मालिक के घर से बहुत दूर ब्याहे को घंटे हो चुके हैं, परंतु उसकी कोई धनी धोरी नहीं है। जैसे ही हमारे द्वारा उस ब्याही गाय बछड़े को गौशाला ले जाने की व्यवस्था की जाती है तो मालिक दौड़ा दौड़ा आता है तथा गाय पर अपना अधिकार जताते हुए गाय बछड़े को घर ले जाता है, जबकि वह गाय कई दिनों से लावारिस घूम रही थी। परंतु ऐसी ही दूसरी गाय गो दूध नहीं देती, वह गाय मालिक के घर से बहुत दूर तक कई दिनों में तड़प रही होती है तथा ऐसी गाय को गौशाला ले जाया जाता है तथा उस गाय का मालिक बनकर नहीं आता, वह गाय उस गौशाला की होकर रह जाती है। क्यों हो रहा है गौ माता के साथ यह अत्याचार? क्या गौमाता अपने मालिक को श्राप नहीं देगी? ऐसा व्यक्ति कभी सुखी नहीं रह सकता। मेरे पास व्यक्ति मिलने आते हैं तथा कई व्यक्तियों के फ़ोन भी आते रहते हैं, कहते हैं कि अब गाय ने दूध देना बंद कर दिया है, उसका खर्चा भारी हो रहा है, वह बोझ हो गई है, उसे गौशाला में रखाइए। मैंने ऐसे व्यक्तियों से यह प्रार्थना की कि आप उस आप इतनी उस गाय के लिए केवल एक चारे की गाड़ी की व्यवस्था कर देवें, उसके बाद उस गाय को शेष जीवन की व्यवस्था गौशाला करेगी। इसके बाद तो जैसे व्यक्तियों का कोई प्रत्युत्तर नहीं आता है। क्या गौमाता आज हमारे लिए बोझ बन गई है? जिस गाय ने उक्त परिवार का माता की तरह पालन पोषण किया, ऐसी गाय कत्ल खाने को भेजी जाती है। तो दोस्तों, गौ माता को हमारी माता मानना चाहिए और उनका सत्कार करना चाहिए, ना कि उनके साथ दुर्व्यवहार करना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों।